Hello students, welcome to Adda247। नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त सैयद रिजवान। <clears throat> तो बेटा आज हम स्टार्ट करने वाले हैं प्रोग्रामर का सिलेबस से, मतलब ई आर डायग्राम से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला डीबीएमएस का मतलब कि कंप्यूटर से रिलेटेड कौन सा टॉपिक सबसे पहला डीबीएमएस, और डीबीएमएस में भी सबसे पहला टॉपिक कौन सा है, ई आर डायग्राम है। <clears throat> तो ई आर डायग्राम शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि प्रोग्रामर की वैकेंसी कितनी है, क्या है, कहां की है, क्या इसका पे ग्रेड है, सब कुछ डिटेल में तो नहीं बता सकता, लेकिन हाँ कुछ चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूं कि जो वैकेंसी है वो राजस्थान की है और इसमें कितने पद हैं, 216 पद हैं। अब आप लोग ये बोलने वाले हो कि सर ये 216 पद तो ज़्यादा नहीं है, तो बेटा ये भी देख लीजिए यहाँ पे स्टूडेंट भी ज़्यादा नहीं है। मीन्स मेरा कहने का मतलब है कि जो आईटी से रिलेटेड है, आईटी में भी बीसीए नहीं बेटा, एमसीए, एमएससी IT, ठीक है, बीटेक, बीटेक में भी सीएस है, सब सारी वैकेंसी मतलब सारी ब्रांचेस नहीं है, सीएस है, आईटी है और इलेक्ट्रॉनिक है, ठीक है। अब बात आती है और इसके अलावा क्या है, एमटेक है, एमटेक, और एमटेक में भी यही चीजें हैं। चलिए ठीक है। अब सर इसके फॉर्म कब से फिल होना स्टार्ट होंगे, तो बेटा इसके जो फॉर्म है फर्स्ट फेब से, फर्स्ट फेब से स्टार्ट होने वाले हैं और कब तक चलेंगे, फर्स्ट मार्च तक चलेंगे बेटा, ठीक है। फर्स्ट फेब से फर्स्ट मार्च तक इसके फॉर्म फिलअप होंगे। चलिए ये भी ठीक है। <clears throat> अब बात आती है कि सर फर्स्ट फेब से फर्स्ट मार्च तक इसके फॉर्म फिलअप होंगे, आपने बोला, हमने मान लिया, <clears throat> ठीक है। अब इसमें सिलेबस क्या-क्या है ये भी बता दीजिए। तो देखिए बेटा सिलेबस में दो पेपर होंगे, पेपर फर्स्ट, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, पेपर सेकंड, ठीक है, सॉरी बेटा, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, ठीक है। अब बात आती है कि पेपर फर्स्ट में क्या-क्या आने वाला है और पेपर सेकंड में क्या-क्या आने वाला है। तो पेपर फर्स्ट में जो है रीजनिंग रहेगी प्लस मैथ्स, मैथ्स में ओनली डीआई और कोई टॉपिक नहीं है बेटा, ओनली डीआई है, प्लस जीके, जीके में भी कौन सा जीके है, राजस्थान प्लस इंडिया, इंडिया, ठीक है, प्लस करंट अफेयर्स, वो भी राजस्थान और इंडिया के, वर्ल्ड के नहीं है बेटा, ये भी ध्यान रखना। उसने बिल्कुल भी नहीं बोला है कि करंट अफेयर्स वर्ल्ड के नहीं है, मतलब वर्ल्ड के हैं नहीं बोला है, तो करंट अफेयर्स में वर्ल्ड के नहीं होंगे, ओनली राजस्थान एंड इंडिया के ही होंगे, ये चीज ध्यान रखना। प्लस यहाँ डीबीएमएस, अब कंप्यूटर का पार्ट स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे। कंप्यूटर के साथ में और क्या है यहाँ पे, कंप्यूटर और ऑर्गेनाइजेशन और नेटवर्किंग है, मतलब तो नेटवर्किंग ही है, ठीक है ना बेटा, नेटवर्किंग। ये तो हो गया किसका, पेपर फर्स्ट का हो गया। अब बात आती है पेपर सेकंड की, ठीक है। पेपर सेकंड में क्या क्या आने वाला है? पेपर सेकंड में दो ही सब्जेक्ट है, एक तो सेड है और एक प्रोग्रामिंग कंसेप्ट है, ठीक है। प्रोग्रामिंग कंसेप्ट में ओप्स और जावा ये रहेगा, ठीक है। अब मैं आप लोगों को क्या क्या करवाने वाला हूं वो मैं बताता हूं बेटा। मैं आप लोगों को यहां से डीबीएमएस से लेके ये पूरा पार्ट करवाऊंगा, प्लस, ठीक है ना, डीबीएम ये वाला पूरा नेटवर्क और डीबीएमएस का पूरा पार्ट करवाऊंगा, प्लस साथ में रीजनिंग भी मैं ही करवाने वाला हूं आप लोगों को, ठीक है। मैथ्स जो है वो आपके नरेंद्र सर करवाएंगे और जीके राजस्थान जीके जो है राजस्थान जीके के सर और इंडिया जीके के सर करवाएंगे आप लोगों को, ठीक है। अब सर ये बताइए पेपर फर्स्ट ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा? तो मैं पेपर फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट एंड सेकंड दोनों ही ऑफलाइन होंगे, ठीक है ना, ऑफलाइन होंगे। और साथ में साथ में कितने नंबर का होगा? 100 नंबर का, दोनों ही 100 100 नंबर के होंगे। और टाइम कितना होगा? 2 आवर्स, यानी 2 घंटे का टाइम होगा, ठीक है, 2 घंटे का इसमें टाइम हो जाएगा। अब बात आती है इसका पे ग्रेड कितना है, तो मैं आपको बता देता हूं बेटा, इसका पे ग्रेड जो है 4800 यानी कि 4800 पे ग्रेड है इसका, ठीक है। बहुत अच्छा हाई लेवल पे ग्रेड है बेटा, 4800 पे ग्रेड बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। चलिए ये तो हो गया, मैंने आपको बता दिया है। अब इसका जो सबसे पहला टॉपिक है वो मैं कौन सा स्टार्ट करने वाला हूं, वो मैं करने वाला हूं ई आर डायग्राम। हाँ जी, सबसे पहला टॉपिक है E R diagram, entity relation model, ठीक है, या इसको बोल सकते हैं ई आर मॉडल भी बोल सकते हैं, ई आर डायग्राम भी बोल सकते हैं, दोनों ही एक ही बात है। अब यहां पे जो है मैं आप लोगों को इसी फॉर्मेट में सब कुछ करवाने वाला हूं। देखो बेटा, मैं कोई यहां पे आपको कुछ अलग नहीं करवाने वाला, मींस कहने का मतलब है कि मैं कोई नोट्स ला दिए मैंने आपको, वैसे नहीं, यहां पे हैंड रिटन नोट्स से ही मैं करवाने वाला हूं। और ऐसा कोई भी संस्था नहीं है जहां पे आपको हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, ठीक है ना। देखिए तो adda247 ऐसा ऐसी संस्था है जहां पे हैंड रिटन नोट्स से प्रोग्रामर की तैयारी करवाई जा रही है आप लोगों की, ठीक है। चलिए अब आती है सबसे पहले बात कि ई आर मॉडल क्या है, एंटिटी रिलेशन मॉडल क्या है, ठीक है ना। तो बेटा आपको एक बात पता है कि हम लोग कुछ भी काम करते हैं, मैं एक मिनट इसको पेन चेंज कर लेता हूं। हम्म, हम लोग मान लो एक मकान बना रहे हैं, मकान बनाते क्या करेंगे, ये हमारी जमीन है, मान लो ये वाली हमारे पास में एक जमीन है, तो उस जमीन पे क्या जाती ईंट बजरी डाल के सीमेंट करके तैयार कर देंगे? नहीं, पहले उसका मॉडल तैयार करेंगे, उसका डायग्राम बनाएंगे कि भाई यहाँ पे किचन रहेगा, यहाँ पे हॉल रहेगा, यहाँ पे लेट बाथ रहेगा, एक्स वाई जेड, यहाँ पे सीढ़ियाँ रहेगी, सब कुछ बनाएंगे या नहीं बनाएंगे, पहले उसका डायग्राम बनाएंगे, ठीक है ना। वही चीज यहां पे की गई है। अगर आप लोग कोई भी डेटाबेस, मतलब कहने का मतलब है कोई भी एक प्रोजेक्ट बनाते हो तो उसका डेटाबेस तैयार करना होता है, और वो डेटाबेस सबसे पहले डायग्राम बनाया जाता है कि भाई इस अकॉर्डिंग हमें इसको ऐसे सेट करना है, ठीक है ना। तो वो जो सेट करने का जो तरीका है उसे ही ईआर डायग्राम कहते हैं, एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल कहते हैं, ठीक है ना। देखो पहली लाइन ही क्या बोली है, एक आरेख की सहायता से, मतलब डायग्राम की हेल्प से जो डेटाबेस का वर्णन किया जाता है वो ईआर मॉडल होता है। मतलब डायग्राम से जो डेटाबेस का वर्णन किया जाता है वो ही ईआर मॉडल होता है, ईआर डायग्राम कहलाता है। ईआर डायग्राम डेटाबेस का डिजाइन या ब्लूप्रिंट, ऑब्वियसली बात है, ठीक है। ईआर डायग्राम के मुख्य element entity set and relation set होते हैं। मतलब एंटिटी होती क्या है, एंटिटी सर ये है क्या, एंटिटी ये रिलेशन है क्या, अभी पूरा डिस्क्राइब करूंगा, आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा, ये मेरी गारंटी है आप लोगों से। देखो बेटा एंटिटी, एंटी बस अभी आपको इतना ही देखना है कि entity set and relation set का मॉडल है, सेट रिलेशन सेट है। ईआर डायग्राम एंटिटी सेट के बीच में रिलेशन दिखाता है। ईआर डायग्राम का काम क्या है, एंटिटी सेट के बीच में रिलेशन दिखाता है कि भाई एक स्टूडेंट है, एंटिटी है मेरे पास में, एंटिटी क्या है, स्टूडेंट है, स्टूडेंट एंटिटी है। मतलब एंटिटी एक चीज आती है एंटिटी, एक चीज आती है एट्रीब्यूट, ठीक है ना। एंटिटी यहां पे कॉलेज क्या है, एंटिटी है, कॉलेज क्या है, एंटिटी है। अब जो बात आती है इनके बीच में, हाँ जी ये रिलेशन है, कॉलेज और स्टूडेंट के बीच में रिलेशन है, ठीक है ना। तो ईआर डायग्राम यही काम करता है, एंटिटी के बीच में रिलेशन दिखाता है। ईआर डायग्राम क्या करता है, एंटिटी के बीच में रिलेशन दिखाता है, ठीक है। अब बात आती है नेक्स्ट, देखो ईआर डायग्राम एंटिटी के बीच में रिलेशन दिखाता है, मैंने आपको बता ही दिया है। एक एंटिटी सेट समान इकाइयों का समूह है और इन इकाइयों में एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं। अब ये एट्रीब्यूट्स, नया शब्द आ गया सर, एट्रीब्यूट्स ये क्या होता है ये बताइए। तो बेटा अभी बताता हूं मैं आपको एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, आगे देखिएगा बेटा। डीबीएमएस में एक एंटिटी डेटाबेस में एक टेबल में या एट्रीब्यूट ऑफ ए टेबल या इसलिए टेबल ऑफ उनके एट्रीब्यूट्स के बीच में संबंध दिखाता है। ईआर डायग्राम डेटाबेस की पूरी तार्किक संरचना को दर्शाता है।
ईआर डायग्राम जो है वो पूरी तार्किक संरचना को दिखाता है, ठीक है। अब देखो बेटा यहां पे अब आपको पता चलेगा क्या एट्रीब्यूट है क्या एंटिटी है। देखिए यहां पे देखिए जो स्टूडेंट है ये तो एंटिटी है, स्टूडेंट क्या है, एंटिटी है, और इसके एट्रीब्यूट मतलब क्या क्या इसकी खूबियां, स्टूडेंट में क्या क्या चीजें होती है। स्टूडेंट की आईडी होती है एक तो, ये एट्रीब्यूट हो गया, ये जो चीज है वो एट्रीब्यूट है, और ये जो चीज है एंटिटी। देखो बेटा ये तो एंटिटी है, एंटिटी, और ये हो गया एट्रीब्यूट। एक एंटिटी के बहुत सारे एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं, ठीक है ना बेटा। देखिए उसके बाद में यहां पे स्टूडेंट नेम है, स्टूडेंट आईडी होगी, स्टूडेंट नेम हो गया, स्टूडेंट एड्रेस हो गया। ये कॉलेज है, स्टूडेंट कहां पढ़ रहा है, कॉलेज में पढ़ रहा है, तो ये कॉलेज भी क्या है, एंटिटी है, ठीक है। अब इसमें क्या है बेटा, कॉलेज की आईडी होगी, कॉलेज के एट्रीब्यूट्स कौन से होंगे, कॉलेज की आईडी होगी, कॉलेज का नेम हो गया, या फिर कॉलेज कितने सालों से है, एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है बेटा। अब इन दोनों के बीच में देखो बेटा मैंने क्या बताया था, इससे रिलेशन दिखाया जाता है। स्टूडेंट स्टूडेंट स्टडी इन इस कॉलेज में, एक्स वाई जेड कोई सा भी कॉलेज नाम हो गया, यानी कि मैं मैंने बोल दिया महर्षि कॉलेज हो गया, या एक्स वाई जेड कोई सा भी। स्टूडेंट किस कॉलेज में पढ़ रहा है, इसमें पढ़ रहा है। इसकी एंटिटी क्या है, स्टूडेंट और कॉलेज एंटिटी है। एट्रीब्यूट्स क्या है, स्टूडेंट के attributes, student name, age, ID, X Y Z, ठीक है, और कॉलेज के आईडी, कॉलेज नेम हो गया ये इसके। आई बात समझ में। अब देखिए बेटा अगले, मेरे को लगता है कि यहां तक आप लोगों को कहीं पे भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, मेरी गारंटी बेटा, ठीक है। अब देखिए बेटा यहां दिए गए डायग्राम में दो आरेख दिए हुए हैं, ठीक है, बिल्कुल दो दो डायग्राम दे रखे हैं, छात्र और कॉलेज, स्टूडेंट और कॉलेज, उनका रिलेशन छात्र और कॉलेज के बीच मेनी टू वन का। अब ये मेनी टू वन क्या चीज है सर, ये समझ में नहीं आ रहा मुझे तो। तो बेटा एक चीज देखो, many to one, many to one बेटा एक कॉलेज में बहुत से छात्र हो सकते हैं, बहुत से छात्र एक कॉलेज में पढ़ रहे हैं, तो कौन सा रिलेशन हुआ, मेनी टू वन का ही तो है। ये रिलेशन अभी आगे मैं बताऊंगा बेटा, आगे मैं अभी आपको बताने वाला हूं। तो कौन सा रिलेशन हो जाएगा, मेनी टू वन का होता है, क्योंकि एक कॉलेज में कई छात्र हो सकते हैं, लेकिन एक स्टूडेंट एक समय में एक से अधिक कॉलेज में नहीं पढ़ सकता है। आई बात समझ में? एक स्टूडेंट यूं थोड़ी ना हो सकता है, एक स्टूडेंट वन टू मेनी, मतलब मैं हूं इस कॉलेज में भी, उस कॉलेज में भी, उस कॉलेज में भी, ये तो पॉसिबल नहीं है। हाँ जी, बहुत सारे स्टूडेंट, हम 10-15 स्टूडेंट है एक कॉलेज में, यानी कि वो क्या हो, मेनी टू वन हो गया। वन टू मेनी क्या होता है, एक ही बंदा 10 कॉलेज में, वो पॉसिबल नहीं है। तो मेनी टू, ये किसका एग्जांपल है, ये मेनी टू वन का है, बहुत सारे स्टूडेंट एक कॉलेज में पढ़ सकते हैं। चलिए अब देखिए <coughs> देखो अभी मैंने बताया छात्र एंटिटी में student ID, student name, student address जैसी विशेषताएं कॉलेज एंटिटी में कॉलेज आईडी, कॉलेज नेम हो सकते हैं। अब ये ये क्या है, ये सब एट्रीब्यूट्स हैं, ये सब क्या है, इसके स्टूडेंट के एट्रीब्यूट्स है, अभी मैंने आपको बता दिए।
ईआर डायग्राम में आरेख के आकार अर्थ के नीचे दे, दे रखे हैं। अब देखो बेटा सब डायग्राम का एक आ, बता रखा है कि किसका क्या अर्थ है। अब देखो बेटा सबसे पहले रेक्टेंगल, रेक्टेंगल की बात करते हैं। सबसे पहले रेक्टेंगल, ये देखिए, ये देखिए रेक्टेंगल, इसका मतलब क्या, एंटिटी सेट, मतलब एंटिटी के लिए रेक्टेंगल दे रखा है। <coughs> एंटिटी के लिए क्या दे रखा है, रेक्टेंगल दे रखा है। चलिए अगला देखिए बेटा एलिप्स। एलिप्स क्या होते हैं, ये होते हैं बेटा, हाँ जी मैं इसको चेंज करता हूं। हाँ जी एलिप्स क्या होते हैं, ये आकृति एलिप्स होती है बेटा। एट्रीब्यूट्स मैंने आपको बताया है एलिप्स किसके लिए, एट्रीब्यूट्स के लिए। हाँ जी <coughs> अब आता है diamond, diamond relation set. Sir diamond का तो आपने कुछ बताया नहीं था बेटा। बेटा वापिस आ जाओ पीछे, वापिस आ जाओ। हाँ जी बेटा ये देखिए डायमंड, ये डायमंड रिलेशन है किसके बीच में, स्टूडेंट और कॉलेज के बीच में रिलेशन दे रखा है। क्या डायमंड, आई बात समझ में आनी है? डायमंड क्या है, स्टूडेंट और कॉलेज के बीच में रिलेशन है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट, उसके बाद में देखिए बेटा लाइन, लाइंस में क्या है, वे एट्रीब्यूट्स जो एंटिटी सेट और एंटिटी को रिलेशनशिप से जोड़ते हैं। हाँ जी देखिए बेटा <coughs> ये देखिए यहां पे ये जोड़ रहे हैं ना, ये लाइनें ये जो, जोड़ती किसको, एंटिटी को रिलेशनशिप से जोड़ती है या एट्रीब्यूट से जोड़ती है, वो लाइनें होती है। जैसे एट्रीब्यूट से जोड़ रही है एंटिटी को, क्या बोला है उसने, यही तो बोला है उसने, क्या बोला है, वे एट्रीब्यूट्स को एंटिटी सेट और एंटिटी रिलेशनशिप से जोड़ती है। ठीक है ना बेटा। अब आ जाती है डबल एलिप्स। डबल एलिप्स मतलब मल्टी मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट। जैसे कैसे मैं बताता हूं बेटा, अभी बताता हूं। <coughs> यहां पे मैं एक एक और एट्रीब्यूट कर देता यहां पे, <coughs> तो यहां पे मैं फोन नंबर कर देता। सर ये डबल डबल एलिप्स में आपने फोन नंबर क्यों किए हैं, ये तो कुछ समझ में नहीं आया। तो बेटा एक चीज देखो आप, एक फोन नंबर मल्टीपल वैल्यू, मतलब कहने का मतलब है एक बंदे के पास में, एक आदमी के पास में या एक स्टूडेंट के पास में एक से दो नंबर, ज्यादा दो नंबर हो सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं ना भाई कोई सा भी स्टूडेंट आया है तो कह रहे हैं भाई तेरे नंबर दे, एक तो अपने पापा के नंबर दे, अपनी मम्मी के नंबर दे दे, हो सकता है तेरा स्विच ऑफ रहे, नहीं तो पापा का आ जाएगा, नहीं तो मम्मी का आ जाएगा। मीन्स कहने का मतलब यह है कि तीनों में से एक का तो रहेगा ही रहेगा। आई बात समझ में नहीं आई? तीनों में से एक का तो रहेगा ही रहेगा। तो हमें क्या करना है, इस टाइप से वैल्यू डालनी है। क्लियर है? चलिए अब आ जाती है बात <clears throat> नेक्स्ट, डबल एलिप्स हो गया, अच्छा डबल एलिप्स हो गया, dashed ellipse, derived entity attribute, derived attribute. ये डैश्ड एंटिटी का मतलब डिराइव्ड एट्रीब्यूट, सर ये समझे नहीं बेटा, अभी समझाता हूं। देखिए डैश्ड एलिप्स और एक डबल, हाँ जी डैश्ड एलिप्स का मतलब होता है डिराइव्ड एट्रीब्यूट। सर ये कुछ समझ में नहीं आ रहा, ये डिराइव्ड एट्रीब्यूट्स क्या होता है? तो बेटा देखो इसको किस तरह से रखते हैं, इस तरह से। पहले तो ये देख लो, अब डिराइव्ड एट्रीब्यूट का मतलब क्या है? जो चेंज होता रहता है। कैसे सर चेंज कैसे होता है? बेटा एक बात बता, आज एज मान लो 20 साल है आपकी, कितने साल है? 20 साल है। कल कितनी होगी? मतलब अगले नेक्स्ट ईयर, कल भी 20 साल ही रहेगी बेटा, नेक्स्ट ईयर की बात करो, चेंज होगी या नहीं होगी? 21 हो जाएगी। फिर चेंज होगी या नहीं होगी? 22 हो जाएगी, 23 होगी, 24 होगी, 25 होगी। मींस कहने का मतलब यह है कि एज चेंज होती रहेगी तो वो क्या होगा? हाँ जी बेटा, डिराइव्ड एट्रीब्यूट होगा। मतलब वो जो एलिप्स को डैश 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 से, मैंने आपको क्या बताया, dash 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 dash, इसको इस तरह के एलिप्स से लिखते हैं बेटा। यानी एज क्या हो जाएगी, जो चेंज होता रहता है वो क्या होता है, डिराइव्ड एट्रीब्यूट्स होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। अब बात आती है यहां पे डब, ड, ए, क्या डबल रेक्टेंगल की। डबल रेक्टेंगल की वीक एंटिटी सेट, जैसे हम कह सकते हैं कि वीक एंटिटी सेट जैसे बैंक अकाउंट हुआ, ठीक है, अभी पता चल जाएगा, मैं आपको उसको डिटेल में बताने वाला हूं, ठीक है। बस आपको ये ध्यान रखना है, double rectangle bank bank account number होता है ना, वो वीक एंटिटी होता है, वीक एंटिटी सेट होता है, ठीक है ना, अभी बता दूंगा। फिर डबल लाइन, जैसे रिलेशन में डबल लाइन हो जाएगी यहाँ पे कुछ भी एक्स वाई जेड, ठीक है ना, तो डबल लाइन एट्रीब्यूट हो जाएगा। वो किसके रिलेशन सेट में एक इकाई की कई भागीदारी होती है। अब आ जाती है बात की कंसेप्ट ऑफ ई आर डायग्राम। पहले तो मैंने आपको सबका एक पूरा चिट्ठा बता दिया है भाई कि इस डायग्राम का मतलब ये है, इस डायग्राम का मतलब ये है। अब आती है बात कंसेप्ट ऑफ है ना ई आर डायग्राम। तो तीन कंसेप्ट है ई आर डायग्राम के, एंटिटी, ठीक है ना, एंटिटी में भी क्या आती है, एक तो वीक एंटिटी, ठीक है, और एट्रीब्यूट, एट्रीब्यूट में आता है एक की आता है, एक कंपोजिट आता है, मल्टी वैल्यूड आता है, डिराइव्ड आता है, ठीक है ना। कितने एट्रीब्यूट्स है? एट्रीब्यूट्स अभी मैंने आपको बताया था, एट्रीब्यूट्स अभी मैंने आपको बताया था, एट्रीब्यूट्स में की, कंपोजिट, मल्टी वैल्यूड और डिराइव्ड। फिर आती है रिलेशनशिप, रिलेशनशिप में वन टू वन होती है, वन टू मैनी होती है, मैनी टू वन होती है, मैनी टू मैनी होती है। कितनी चार तरह की रिलेशनशिप होती है। अब हम इसको है ना बहुत ही डिटेल में पढ़ने वाले हैं, अब इसको हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। देखिए बेटा, सबसे पहले एंटिटी। एंटिटी क्या थी अभी मैंने बताया था, एंटिटी थी क्या, ये एंटिटी थी, ठीक है ना, ठीक है। एंटिटी डाटा एक वस्तु या घटक है, ईआर डायग्राम में आयत के रूप में, देखो मैंने बताया ना रेक्टेंगल के रूप में दर्शाया जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल, हमारे पास में दो एंटिटी है, छात्र और कॉलेज, दोनों के एंटिटी के बीच में मैनी टू वन रिलेशन, क्योंकि एक ही छात्र एक ही कॉलेज, कई छात्र एक ही कॉलेज में पढ़ सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया यहां पे ये हो जाएगा बेटा, देखो ये हो गया स्टूडेंट, ठीक है, ये हो गया कॉलेज, ठीक है। अब यहां ये कौन सा बता रहा है, मैनी टू वन, मैंने अभी भी बताया था आपको मैनी टू वन, बहुत से छात्र हाँ जी एक ही कॉलेज में पढ़ सकते हैं, बहुत से छात्र एक कॉलेज में पढ़ सकते हैं, तो मैनी टू वन हो जाएगी।
अब आती है वीक एंटिटी। एक एंटिटी अभी मैंने बताया वीक एंटिटी को, अभी मैं बताऊंगा और किससे बताया था वीक एंटिटी को, डबल एलिप्स में, सॉरी डबल एंटिटी में, डबल एंटिटी में वीक एंटिटी होती है, ठीक है ना। एक बात समझ, एक एंटिटी जिसमें समय के एट्रीब्यूट से विशेष रूप से पहचाना नहीं जा सकता और अन्य एंटिटी के साथ रिलेशनशिप पर निर्भर करती है, उसे वीक एंटिटी कहते हैं, कहा जाता है। इसे दोहरे डबल आयत में, मैंने अभी बताया डबल आयत में दर्शाया जाता है। एग्जाम्पल क्या है, जिसे बैंक का खाता है उसे जाने बिना बैंक खाते की विशिष्ट रूप से पहचान नहीं की जा सकती है, इसलिए <clears throat> बैंक खाता एक वीक एंटिटी है। मैंने अभी आपको बताया था बैंक का आईडी हो गया। <clears throat> अब बात आती है एट्रीब्यूट की। एट्रीब्यूट का मैंने बता ही दिया आपको कि जैसे एंटिटी के कई एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं, अभी मैंने बताया आपको। <clears throat> एट्रीब्यूट, एक एट्रीब्यूट एक एंटिटी की प्रॉपर्टी का वर्णन करती है। ऑब्वियसली बात है, एक एंटिटी की प्रॉपर्टी, एंटिटी की क्या क्या प्रॉपर्टी, मान लो <clears throat> मैं हूं, यानी कि मैं रिजवान, मेरा नाम क्या है, रिजवान है, मेरी क्या क्या प्रॉपर्टी है, मेरी भाई मेरी एज है, ठीक है ना, एज तो चलो डैश में हो जाएगी, ठीक है ना, डैश में, ठीक है, एज है, ठीक है, मेरी आईडी है, ठीक है, मेरी डीओबी है, ठीक है, मेरा एड्रेस है, ठीक है, कहीं तो रहता हूं, हाँ जी, ये मेरी क्या प्रॉपर्टियां हैं, ये क्या हो जाएगी, प्रॉपर्टियां हो जाएगी। तो यानी कि क्या बोला, एक एट्रीब्यूट एंटिटी की प्रॉपर्टी है, एंटिटी की प्रॉपर्टी है का वर्णन करती है। ईआर डायग्राम में एक एट्रीब्यूट को ओवल के रूप में, ओवल के रूप में मतलब इस, ये ओवल के रूप में ही दर्शाया जाता है, ठीक है ना बेटा, एलिप्स बोलो ओवल बोलो एक ही बात होती है, ठीक है ना, ओवल के रूप में दर्शाया गया। इसे चार प्रकार के गुण हैं, देखिए बेटा कौन कौन से है। की एट्रीब्यूट, सबसे पहली बात आती है की एट्रीब्यूट। एक की एट्रीब्यूट एंटिटी सेट की इकाई की विशिष्ट रूप से पहचान करती है। एग्जाम्पल, जैसे छात्र रोल में विशिष्ट रूप से छात्रों में एक समूह में एक छात्र पहचान कर सकते हैं। की एट्रीब्यूट का एक अन्य विशेषताओं के लिए ओवल रूप में दर्शाया गया टेक्स्ट में रेखांकित है। मींस कहने का मतलब है कि यहां पे की एट्रीब्यूट में जैसे स्टूडेंट है, ठीक है ना, स्टूडेंट की क्या क्या हो सकता है, रोल नंबर हो सकते हैं, ठीक है, रोल नंबर के साथ में नेम हो सकता है, ठीक है, नेम के साथ में एज हो सकती है। तो यानी कि यहां पे जो है इसको डैश लाइन में कर दिया है कुछ स्पेशल बनाने के लिए, तो यहां पे एक की एट्रीब्यूट हो जाएगा। नेक्स्ट लाइन, नेक्स्ट देखिए बेटा, अब आता है कॉम्पोजिट एट्रीब्यूट। कॉम्पोजिट एट्रीब्यूट क्या होता है, एक एट्रीब्यूट जो अन्य एट्रीब्यूट के संयोजन के, एक एट्रीब्यूट जो अन्य एट्रीब्यूट्स यानी एक एट्रीब्यूट के अंदर भी और एट्रीब्यूट्स हो जाते हैं तो उसे कॉम्पोजिट एट्रीब्यूट्स कहते हैं। जैसे जैसे मेरा नाम, <clears throat> रुको, मैं तो ये मेरा नाम तो क्या हो गया, एंटिटी हो गया। अब मेरे मेरे पास में मेरा क्या एड्रेस है, ये मेरा एट्रीब्यूट है। अब एड्रेस में भी क्या है, पिन नंबर है, गली नंबर है, ठीक है ना, गली नंबर है, उसके बाद में सिटी नंबर, सिटी नाम है, मतलब ये क्या हो जाएंगे और कंट्री हो जाएगा, एक्स वाई जेड कंट्री भी कर दो। मतलब कहने का मतलब ये है कि कॉम्पोजिट एट्रीब्यूट का मतलब ये एट्रीब्यूट के अंदर एट्रीब्यूट, कॉम्पोजिट एट्रीब्यूट का मतलब क्या है, एट्रीब्यूट के अंदर एट्रीब्यूट, तो उसे क्या कहते हैं, कॉम्पोजिट एट्रीब्यूट कहते हैं। ठीक है, दो हो गए एट्रीब्यूट में, दूसरा आगे, पहले था की एट्रीब्यूट, दूसरा है कॉम्पोजिट। अब आता है मल्टीपल एट्रीब्यूट। मल्टीपल एट्रीब्यूट का मतलब है एक एट्रीब्यूट जिसे कई वैल्यू हो सकते हैं, जिसे मल्टीपल एट्रीब्यूट कहते हैं। <clears throat> ईआर डायग्राम में डबल ओवल से मल्टीपल वैल्यू का क्या है, डबल ओवल से। अभी मैंने इससे पहले बताया भी था आप लोगों को, वही चीज है, उसको डिस्क्राइब कर रहा हूं बेटा और कुछ नहीं कर रहा हूं, वो जो पहले बताया उसको ही डिस्क्राइब कर रहा हूं। यानी डबल ओवल से एग्जाम्पल, एक व्यक्ति के पास एक से अधिक नंबर हो सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, जैसे स्टूडेंट है या मैं हूं, एक्स वाई जेड कोई भी है, स्टूडेंट में एक तो क्या है डबल एलिप्स है बता रहे हैं, बाकी को सिंगल एलिप्स है, बाकी चीज को सिंगल एलिप्स है। तो ये तो हो गया नेम हो गया स्टूडेंट का, ये रोल नंबर, एक ही रोल नंबर होता है स्टूडेंट के पास में, लेकिन फोन नंबर जो है वो मल्टीपल, उसने क्या बोला, एक व्यक्ति के पास एक से अधिक फोन नंबर मल्टीपल वैल्यू के लिए मल्टीपल एट्रीब्यूट के रूप से भी जाना जाता है, मतलब मल्टीपल वैल्यू, कई कई वैल्यू हो सकती है। तो यानी कि एक के पास में एक से अधिक फोन नंबर हो सकते हैं, तो उसको मल्टीपल एट्रीब्यूट के लिए दर्शाया जाता है। आई बात समझ में? चलिए नेक्स्ट, डिराइव्ड एट्रीब्यूट, जिसका मूल्य गतिशील है और अन्य सभी एट्रीब्यूट से प्राप्त होता है, इसे ईआर डायग्राम में डैश्ड, मतलब कि गतिशील, मतलब एक जगह ठहरता नहीं है, इसकी वैल्यू एक जगह ठहरती नहीं है, ये बढ़ती रहती है, बढ़ती घटती नहीं है, जैसे <clears throat> बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है, या मान लो कुछ चीज ऐसी भी होती है जो घटती बढ़ती रहती है, तो गतिशील मतलब कि मूवमेंट करती रहती है उसके लिए। जैसे मेरा नाम स्टूडेंट है, एक्स वाई जेड कोई भी नाम हो गया, मेरा नाम हो गया, उसको डैश अभी बताया था मैंने, यानी कि क्या हो जाएगी एज, एज बढ़ती रहेगी, एक जैसी नहीं रहेगी। आज 24 का है तो अगले साल 25 का, फिर 26 का, फिर 27 का, इस टाइप से रहेगा बेटा। आई बात समझ में? तो बढ़ती रहेगी। या name, name as it is रहेगा बेटा, ठीक है ना। तो नेम को डैश से नहीं किया है, लेकिन एज को डैश से कर दिया है। तो क्या बोला, डिराइव्ड एट्रीब्यूट, मतलब जो क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, स्थिर नहीं रह रहा है। आई बात समझ में? जैसे यहां पे देख लीजिए एज, डीओबी, स्टूडेंट आईडी, ये की एट्रीब्यूट है जिसमें क्या कर दिया उसने, यहां पे डैश लगा दिया है, ये की एट्रीब्यूट है क्योंकि ये यूनिक होती है। मान लो कि देखो इसका रीजन क्या है डैश लगाने का, जैसे मैंने ये की एट्रीब्यूट है, जैसे स्टूडेंट है, ठीक है ना, ये तो हो गया इसका एज, ठीक है, ये हो गया हमारे पास में, ये हो गया हमारे पास में स्टूडेंट आईडी। अब ये आईडी जो है एक के पास ही होती है, यूनिक होती है, इसलिए इसे क्यू एट्रीब्यूट में डाला गया है। क्यों? क्योंकि ये आईडी और किसी स्टूडेंट के पास में नहीं होगी। राम कॉलेज में और भी बच्चे मिल जाएंगे, राम शर्मा भी मिल जाएगा, राम वर्मा भी दो से अधिक मिल जाएंगे, तीन मिल जाएंगे, चार मिल जाएंगे, ठीक है, मोहन सिंह भी मिल जाएगा, मोहन एक्स वाई जेड कोई भी मिल जाएंगे। लेकिन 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 यहां पे जो आईडी है वो पूरे कॉलेज में एक स्टूडेंट की एक ही आईडी होगी। मान लो वो कॉलेज में फर्स्ट ईयर में है तो फर्स्ट ईयर के अकॉर्डिंग उसकी आईडी होगी, यूं नहीं है कि उस सेकंड ईयर में भी उसी आईडी का कोई दूसरा बंदा होगा, थर्ड ईयर में भी नहीं, एक ईयर मतलब पूरे कॉलेज में एक की एक यूनिक आईडी होगी, इसलिए की एट्रीब्यूट का यूज किया जाएगा इसमें, ठीक है। चलिए अब बात आती है रिलेशनशिप की, ठीक है। मैंने तीन चीजें बताई थी ना, entity set, attribute, entity set हो गया, वीक एंटिटी, ठीक है, उसके बाद में एट्रीब्यूट में चार तरह के हो गए। अब बात आती है रिलेशनशिप की। रिलेशनशिप में क्या है, ईआर डायग्राम में, हाँ जी, ईआर डायग्राम में डायमंड शेप, अभी मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि ये ये डायमंड शेप बताई थी रिलेशनशिप की, है ना, ये रिलेशनशिप की डायमंड शेप बताई थी। मैंने क्या बताया था, डायमंड शेप से रिलेशन बताया जाता है, शेप से प्रतिनिधित्व करती है यह है एंटिटी। बेटा ये सारे नोट्स आपको बुक्स में मिलेंगे, मतलब कहने का मतलब है ये पूरे हैंड रिटन नोट्स आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। हाँ जी बेटा, कोई यूं नहीं है कि बुक्स से मैंने फोटोकॉपी करवा दी या एक्स वाई जेड मतलब बुक्स का जो कॉपी पेस्ट कर दिया, नहीं बेटा, यही चीज मिलेगी आपको, यही सब कुछ मिलने वाला है आपको। आई बात समझ में, यही सब कुछ हैंड रिटन नोट्स आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। ये चार तरह की होती है रिलेशनशिप, क्या होती है, चार तरह की होती है, ठीक है। One to one relationship, one to many relationship, many to one relationship, many to many relationship. कितने तरह की होगी, चार तरह की होगी, one to one, one to many, many to one, many to many relationship, ठीक है। सबसे पहले आती है वन टू वन। एक एंटिटी, एंटिटी क्या, एंटिटी नाम आती है आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, एलिप्स आना चाहिए। मैं गारंटी लेता हूं बेटा, इसके बाद आपको कभी भी इसमें प्रॉब्लम नहीं होगी बेटा। एक एंटिटी, एंटिटी आती है दिमाग में क्या आया, ले भाई एंटिटी। एक एंटिटी मतलब के जैसे मान लो के स्टूडेंट है, एक मिनट रुकना, स्टूडेंट है, ठीक है ना। एक एंटिटी का एक इंस्टेंट दूसरी एंटिटी के साथ सिंगल रिलेशन जुड़ा हुआ होता है। कैसे होता है अभी आगे देखिए। <coughs> वन टू वन रिलेशन कहते हैं, जैसे एक व्यक्ति के पास एक ही पासपोर्ट होता है, हजारों नहीं होते बेटा, एक ही व्यक्ति के पास एक, एक ही पासपोर्ट होता है, तो वो क्या है, पासपोर्ट हो गया, ये पासपोर्ट हो गया, और जुड़ेगा किससे, रिलेशन तो यही है ना बेटा, रिलेशन तो यही है, इससे ही जुड़ा जाएगा। तो यानी कि एक व्यक्ति के पास एक पासपोर्ट हो गया तो वन टू वन हो गया। आई बात समझ में, क्लियर है? चलिए <coughs> अगला देखिए बेटा, one to many, one to many, जब एक एंटिटी का इंस्टेंट एक दूसरी एंटिटी के एक से अधिक इंस्टेंट से जुड़ा होता है, वन टू मेनी, जिसे एक ग्राहक कई ऑर्डर दे सकता है। जैसे फ्लिपकार्ट पे आप लोग क्या करते हो, हाँ जी, एक जो आप कस्टमर एक होते हो दिवाली के टाइम पे या एक्स वाई जेड, अभी भी यार पैसे वाले लोग हो, कभी कोई बुक कर दो, मतलब आज टी शर्ट भी कर दी, जींस भी कर दी, ये कर दी, ये वो कर दी, वो कर दी, तो क्या कर दिया, एक ग्राहक जो है कई ऑर्डर दे सकता है, वही क्या होती है, वन टू मेनी होती है। तो देखिए बेटा, इसको वन टू मेनी कहते हैं। अब बात आती है मेनी टू वन।
वही है। अरे यार अभी बताई थी मैनी टू वन, अरे भूल गए क्या? अरे कॉलेज स्टूडेंट, अरे यार भूल गए क्या? इतना अच्छा एग्जांपल लिया था मैंने, मैनी टू वन रिलेशनशिप। जब एक एंटिटी में एक से अधिक, एक, जब एक से एंटिटी के एक से अधिक इंस्टेंट दूसरी एंटिटी के सिंगल इंस्टेंट के साथ में मैनी टू वन रिलेशनशिप हो जाएगा, तो जैसे एक ही कॉलेज में कई छात्र पढ़ सकते हैं। हाँ जी, one to many, many to one, sorry many to one, कई छात्र क्या पढ़ सकते हैं, एक ही कॉलेज में पढ़ सकते हैं, ठीक है ना, कॉलेज में पढ़ सकते हैं। तो रिलेशन तो इससे ही दिखाया जाएगा, है ना, डायमंड से ही दिखाया जाएगा रिलेशन। चलिए <clears throat> नेक्स्ट, इससे पहले एक और चीज है, ओ एक चीज शायद गायब हो रही है, एक और था हमारे पास में many to many, many to many, जैसे एक सब्जेक्ट को एक से अधिक स्टूडेंट पढ़ सकते हैं या एक से अधिक सब्जेक्ट एक स्टूडेंट पढ़ सकता है, तो उसे क्या कहते हैं, मैनी टू मैनी रिलेशनशिप कहते हैं, ठीक है बेटा। अब देखिए बेटा, अब यहां पे आपको दे रखा है स्टूडेंट आईडी, आईडी के नीचे क्या कर दिया, डैश कर दिया है क्योंकि यूनिक होती है, ठीक है ना। उसके बाद में यहां पे कॉलेज, कॉलेज स्टूडेंट है, उसके बाद number, address, ID, college ID, ID ये कॉलेज के नेम, कॉलेज आईडी है। मतलब कि कहने का मतलब सारा बता दिया है कि ये तो एंटिटी है, ये एट्रीब्यूट्स है, ठीक है ना, ये इसका रिलेशन है और रिलेशन के लिए होता है, ये डबल रिलेशन हो जाएगा, मतलब स्ट्रॉन्ग रिलेशन हो जाता है। ये क्या हो जाता है, स्ट्रॉन्ग एंटिटी के लिए डबल लाइंस हो जाती है जो स्ट्रॉन्ग एंटिटी को प्रदर्शित करती है, ठीक है बेटा। उम्मीद करता हूं कि ये क्लास आप लोगों को बहुत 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 अच्छी लगेगी और इसके बाद में ईआर मॉडल का, ईआर डायग्राम का कोई क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला है, गारंटी बेटा। ये आपने क्लास अच्छे से देख ली, इसके बाद कभी आपका ईआर मॉडल का डायग्राम, ईआर मॉडल को कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला, ठीक है बेटा। चलिए अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूं।